नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल market Vidyalay में स्वागत है। दोस्तों, मंदी की आहट ग्लोबली आ चुकी है। ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ, तीन बड़े बड़े संस्थान कह रहे हैं। मैं उस बारे में भी चर्चा करूँगा क्यों मंदी आने का बहुत ज़्यादा डर है, वो आज हम डिटेल में यहाँ जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल फर्स्ट टाइम विजिट करते हैं, हमारे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, IMF के प्रमुख उन्होंने भी चिंता जताया है कि हमारे जो ग्लोबल है, ग्लोबल में इन, जो ग्लोबल है मंदी आने की संभावना है, IMF ने कहा है। world bank ने भी कहा है कि जो लगातार इंटरेस्ट रेट हाइक हो रहा है उसके कारण भी ग्लोबल इकोनॉमी स्लो डाउन हो गया है, तो हमें आने वाले समय में recession देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ माइकल बरी, दोस्तों माइकल बरी ने भी कहा है कि आने वाले समय में हमें मंदी की आहट देखने को मिल सकता है। अब ये तीनों ने कहा है, तो ऐसा नहीं कि आज ये कहा है तो कल से यहाँ पे recession हमें देखने को मिलेगा। जैसे कि आ, माइकल बेरी के बारे में सबसे पहले बात करते हैं। माइकल बेरी ने 2008 में पहली भविष्यवाणी कर दिया था कि आने वाले समय में बहुत बड़ा हमें क्रैश, मार्केट क्रैश, recession देखने को मिल सकता है। बिल्कुल ऐसे हुआ। माइकल बरी 2008 से लेकर 2010 तक शॉर्ट सेलिंग में सबसे ज़्यादा पैसे कमाने वाले व्यक्तियों में से एक है। माइकल बरी ने ये भविष्यवाणी पिछले साल की थी, मतलब 2022 में, जो एंड में। तो ऐसा नहीं कि 2022 में उन्होंने आशंका जताई थी तो बिल्कुल रातों रात मंदी नहीं आएगी। दोस्तों, मंदी आने के लिए क्या होता है, थोड़ा समय। तो उन्होंने पहले भविष्यवाणी कर दिया है, इकोनॉमी स्लो डाउन होने वाला है, recession आने वाला है। तो इसका इम्पैक्ट हमें अभी से देखना शुरू हो चुका है। और माइकल बरी के बारे में एक चीज़ मैं ये भी कहना चाहूँगा कि पिछले जो एक महीना पहले उन्होंने अपने पास जितने भी पोर्टफोलियो था सबको उन्होंने खाली कर लिया। उनके पोर्टफोलियो में कुछ नहीं किया है, उनके पोर्टफोलियो पहले एग्जिट हो चुके हैं। क्यों? उनके, उन्होंने आशंका है। और जब जब माइकल बरी जो बात कहते हैं मैक्सिमम टाइम सच होते हुए हमें देखने को मिला है। वो बोल दिया तो recession आएगा, ऐसा मतलब नहीं है, लेकिन मैक्सिमम टाइम हम देखने को मिल सकता है। world bank ने भी कहा है कि लगातार बैंक यहाँ पे रेट हाइक कर रहे हैं, बैंक अपना रेट इंटरेस्ट रेट हाइक कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, परचेज पावर लोगों का धीरे धीरे कम हो रहा है, लोग अब यहाँ पे खर्चा करने से डर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में इकोनॉमिक स्लो डाउन, तो ये जितने चीज़ें होते हैं ये रातों रात नहीं होता है। अगर अभी आप मार्केट में देखेंगे तो हमें इसका सुगबुगाहट तो देखने को मिल रहा है। अब जैसे कि हम डाउ जोन्स की बात करते हैं, डाउ जोन्स में आप स्ट्रेट देखेंगे कि लोग ऊपरी लेवल से वेट कर रहे हैं, ऊपर लेवल में जैसे ही पहुंचता है तैंतीस हज़ार चौंतीस हज़ार लोग वहाँ से शॉर्ट सेलिंग करने लग जाते हैं, वहाँ से सेलिंग करने, पैनिक सेलिंग करने लग जाते हैं। तो आप डाउ जोन्स को भी देख के एकदम क्लियरली क्लियरली आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं।
दूसरी बात, अगर हमारी निफ्टी की बात करेंगे तो पिछले साल, आज से एक साल पहले निफ्टी जहाँ था, आज भी हम बात करेंगे तो निफ्टी बिल्कुल वहीं पे खड़ा हुआ है, आधा एक परसेंट ही हम मतलब प्लस में, आधा परसेंट ही प्लस में। अगर आप देखेंगे तो आज से एक साल पहले और आज की बात करें तो हम बिल्कुल एकदम स्ट्रेट खड़े हुए हैं। ये दूसरा चीज़। लेकिन जो सबसे चौंकाने वाली चीज़ है IMF, और ये जो ये जो IMF है, world bank है, ये कोई इंडिविजुअल नहीं है, इनके बहुत से स्टडी करते हैं, बहुत से रिसर्च करते हैं, उसके बाद ये आपको डेटा प्रेजेंट करते हैं। IMF के चेयरमैन ने भी कहा है कि economic slow down coming soon. तो अब इसके हम कई बड़े पैमाने से भी देख सकते हैं, जैसे कि हम अमेरिका की बात करते हैं, चाइना की बात करते हैं, यूरोप की बात करते हैं, तो आप हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है हर जगह एक माहौल सा बना हुआ है। अगर आप हमारे इंडिया की निफ्टी की बात करेंगे, या छोड़ो निफ्टी की बात मत करो, आप अपना खुद का पोर्टफोलियो एनालाइज कीजिए। आज निफ्टी लाइफ टाइम हाई के आसपास खड़ा है, मतलब 18,700, 18,800 का हाई है, निफ्टी खड़ा है जा रहा है 801 में। आपका पोर्टफोलियो देखेंगे तो 50% डाउन होगा, 30% डाउन होगा। जैसे जो टॉप के शेयर हैं उनकी बात करें तो वो अभी 40% 50% डिस्काउंट में मिल रहे हैं। स्मॉल कैप की बात करें, मिड कैप की बात करें तो हर स्टॉक अभी के समय में आपको 30% 40% डिस्काउंट में मिल रहा है। तो ऐसे सिनारियों में अब आगे मार्केट जाने के लिए कुछ बहाना चाहिए, तो हमें ऐसा कुछ बहाना देखने को मिल नहीं रहा है। लगातार रेट, इंटरेस्ट रेट हाई हो रहा है, युद्ध का माहौल बना हुआ है, ग्लोबल में अस्थिरता छाई हुई है, चौतरफा बड़े-बड़े जो ग्रुप्स हैं, जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट हैं, वो आपको बार-बार आग्रह कर रहे हैं, आपको संदेश दे रहे हैं कि economic slow down is coming soon. तो देखिए कमिंग सून आने वाला है, तो हमें आज बोल दिया तो कल नहीं आएगा, लेकिन उसको देखा आने थोड़ा हमें एक धीरे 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 करते वो माहौल क्रिएट हो गया है। तो ऐसे स्थिति में निवेश करें तो करें क्या करें। जो लॉन्ग टाइम के इन्वेस्टर है उनको इस सबसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मार्केट जिस तेज़ी से गिरता है उससे डबल तेज़ी से ऊपर जाते हुए हमें देखने को मिला है। जैसे कि कोरोना के समय ही देख लीजिए, मार्केट इतना स्पीड से गिरा, लेकिन जब वो रिकवर किया ना, स्टॉक 3 गुना, 5 गुना, 10-10 गुना तक हमें दौड़ते हुए देखने को मिले। तो जो लॉन्ग टर्म के प्लेयर रहते हैं उनको ये सबसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जो शॉर्ट टर्म के प्लेयर रहते हैं वो यहाँ पे पूरी तरह से बर्बाद भी हो सकते हैं। और हमने देखा कि पिछले दिनों हमें यहाँ पैनिक सेलिंग भी हमारे इंडिया में भी होती हुई देखने को मिला था। जैसे कि पिछले हफ्ते ही बात करें तो कई दिन हमें लगातार गिरावट देखने को भी मिला था, और निफ्टी ने तो यहाँ पे 18,000 का लेवल भी तोड़ के 18,000 के नीचे भी क्लोजिंग दिया था। तो ये सारी चीज़ें हमें आने वाले समय में कुछ डर है। और मुझे कमेंट्स करके बताइए कि हमारा जो इकोनॉमिक स्लो डाउन है वो कैसे हो सकता है।